हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज 4 मई है और SSC MTS के 4 मई का फर्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम खत्म हो गया है। उम्मीद करते हैं जिनका भी फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम था सभी का एग्ज़ाम अच्छा गया हो। फर्स्ट शिफ्ट के जीके जीएस सेक्शन के लगभग सारे रियल प्रश्न आ चुके हैं मेरे पास, सभी प्रश्न के सही उत्तर बताऊंगा, तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। और जिनका भी आगे एमटीएस का पेपर है, रोज़ाना एनालिसिस को पूरा एंड तक देखा कीजिए, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, जिससे कि आपके शिफ्ट में भी क्वेश्चन रिपीट ज़रूर होंगे। तो वीडियो को एंड तक पूरा देखना, और वीडियो को जिसने भी अभी तक लाइक नहीं किया है, इस वीडियो की शुरुआत लाइक बटन दबाने के साथ कीजिएगा। एक साथ वीडियो के लाइक बटन को दबा दीजिए जितने भी मेरे प्यारे दोस्त वीडियो देख रहे हैं, और साथ में वीडियो को शेयर भी कर देना। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन अगर आप ऑन कर लेते हैं तो एमटीएस के रोज़ाना एनालिसिस का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। पहला क्वेश्चन पूछा था आपसे, 2011 की जनगणना के अनुसार अर्बन यानी कि शहर, जो शहरी जनसंख्या है ना, वो कितनी है। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, हर शिफ्ट में एक क्वेश्चन अभी तक 2011 की जनगणना से पूछा गया है। तो ये वाला टॉपिक आपको मैंने प्रैक्टिस सेशन में पूरा कंप्लीट करवाया है, ये सारे क्वेश्चन प्रैक्टिस सेशन में करवाए हैं मैंने आपको। इकतीस दशमलव एक छः प्रतिशत जो है ना 2011 की जनगणना के अनुसार शहरी जनसंख्या है। ठीक है, अगला क्वेश्चन पूछा गया था, ठुमरी की रानी किसे कहा जाता है? तो गिरिजा देवी आपका राइट आंसर होगा। गिरिजा देवी को ठुमरी की रानी के रूप में जाना जाता था, जो अर्थ था शास्त्रीय भारतीय संगीत की एक सामान्य शैली है। ठीक है, अगला क्वेश्चन आया था, आगरा का किला किसने बनवाया था? बहुत ही आसान क्वेश्चन आ रहे हैं, बेसिक लेवल के क्वेश्चन। और प्रैक्टिस वीडियो जो मैंने आपको करवाई थी, 100 से ज़्यादा वीडियो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगी, चेकआउट एक बार ज़रूर कीजिएगा। अगर आप एग्ज़ाम से पहले उन सौ की सौ की सौ वीडियो को देखकर जाते हो तो आपके लगभग 50 से 60 परसेंट जी के जी एस वहीं से पूछे जा रहे हैं हर शिफ्ट में। मुग़ल सम्राट अकबर ने 1565 के आसपास आगरा के किले का निर्माण किया था, तो मुग़ल सम्राट अकबर राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन आया दोस्तों कि पृथ्वी का जुड़वा ग्रह, या फिर ऐसे पूछा होगा कि पृथ्वी की जुड़वा बहन किसे बोलते हैं, तो ये शुक्र ग्रह को कहा जाता है। शुक्र ग्रह को पृथ्वी का जुड़वा माना जाता है क्योंकि इसका माप और आकार बहुत हद तक पृथ्वी से मिलता जुलता है। अगला क्वेश्चन आया था कि घाघरा का युद्ध कब हुआ था? तो आपको बता दूं, ये युद्ध 6 मई पंद्रह सौ उनतीस ईस्वी को मुगल बादशाह बाबर और अफगानों के मध्य में लड़ा गया था। खानवा का युद्ध भी याद रखना है आपको, 16 मार्च 1527 को बाबर एवं मेवाड़ के राणा सांगा के मध्य लड़ा गया था। इसके बाद पानीपत का प्रथम युद्ध 21 अप्रैल 1526 ईस्वी को इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में हुआ, जिसमें बाबर की जीत हुई थी।
इसके बाद आपको चंदेरी का युद्ध भी पता होना चाहिए। 29 जनवरी 1528 ईस्वी में मेदिनी राय और बाबर के बीच में हुआ, जिसमें बाबर की जीत हुई। ये आज आ, आपसे घाघरा का पूछा है, पर ये बाबर के जितने भी युद्ध लड़े गए हैं सारे मैंने आपको बता दिए हैं, इनसे आगे क्वेश्चन नहीं बनेगा बाबर से। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, उगादी महोत्सव किस किसके उपलक्ष्य में मनाते हैं, या फिर एक स्टूडेंट बोल रहा था कि उगादी महोत्सव कब मनाया जाता है, ये पूछा था। तो आपको दोनों बता देता हूँ। उगादी को कर्नाटक राज्य में मनाया जाता है नए साल के रूप में। तो अगर आपसे उपलक्ष्य पूछा था तब तो आपका आंसर होगा नए साल के उपलक्ष्य में मनाते हैं इसे। अगर ये पूछा था कि उगादी महोत्सव कहाँ मनाया जाता है तो कर्नाटक आपका राइट आंसर होगा। कमेंट में कन्फर्म कीजिएगा एक बार। एक क्वेश्चन आया था, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2023 का जो है समापन वो कहाँ पे हुआ? 2023 का आयोजन खेलो इंडिया यूथ गेम्स का मध्य प्रदेश में आयोजन किया गया है, तो मध्य प्रदेश आपका राइट आंसर था। प्रथम स्थान पे महाराष्ट्र रहा। 2022 का खेलो इंडिया यूथ गेम्स अगर आपसे पूछ ले एग्जाम में तब आपका आंसर होगा हरियाणा। ठीक है दोस्तों, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आया था, जल को शुद्ध करने के लिए कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? जल को शुद्ध करने के लिए क्लोरीन गैस प्रयोग में लाई जाती है, तो क्लोरीन आपका ऑप्शन में था, वो राइट आंसर करना था। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले जिन्होंने भी इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, एक साथ जितने भी मेरे प्यारे दोस्त वीडियो देख रहे हैं, लाइक बटन जरूर दबाइए और वीडियो को शेयर जरूर कीजिए। आपके लिए इतना मेहनत कर रहे हैं तो ये दो चीज़ आपको करनी है। इसके साथ में आपको चैनल को एक साथ जितने भी दोस्त वीडियो देख रहे हैं, चैनल को सभी के सभी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑन कर लीजिए रोज़ाना पूरा एनालिसिस देखने के लिए, क्योंकि बार बार क्वेश्चन रिपीट होंगे। अगला क्वेश्चन आया, सितारा देवी का संबंध किस नृत्य से है? तो इनका संबंध कथक से है, कथक आपका राइट आंसर होगा। इसके बाद बात कर लें दोस्तों मोहिनीअट्टम के कुछ प्रसिद्ध कल्याणी अम्मा, रागिनी देवी, हेमा मालिनी, कथकली के बल बलतोल नारायण मेनन, उदय शंकर कृष्ण नायर। इसी प्रकार से आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, जिससे कि यहाँ पे अभी तक जितने भी क्वेश्चन बन रहे हैं इस टाइप के, इस चार्ट से बाहर अभी तक एक भी नाम नहीं पूछा गया है, तो आप ज़रूर एक बार ध्यान रखिएगा इसका। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, प्रधानमंत्री ग्रामोदय योजना PMGY किस वर्ष शुरू किया गया? तो ये सन 2000 में शुरू किया गया था, सन 2000 राइट आंसर होगा। एक स्टूडेंट बोल रहा था कि क्वेश्चन ये था कि ग्रामोदय से भारत उदय अभियान कब शुरू किया गया? अगर ये वाला पूछा है ना तब आपका आंसर होगा 14 अप्रैल 2016 को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने भारतीय संविधान के निर्माता डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की 125वीं जयंती पर उनकी जन्म स्थली महू मध्य प्रदेश से ग्रामोदय से भारत उदय अभियान का शुभारंभ किया था। आप बताइएगा दोस्तों, ये वाला क्वेश्चन आपसे पूछा था या फिर ये वाला क्वेश्चन पूछा था? दोनों मैंने आपको करवा दिए हैं, दोनों स्टूडेंट ने भेजे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आया, द पैलेस ऑफ इल्यूजन के लेखक कौन है? द पैलेस ऑफ इल्यूजन के लेखक हैं चित्रा बनर्जी दीवा कर, करुनी।
चित्रा बनर्जी दीवा करूनी है द पैलेस ऑफ इल्यूजन के लेखक, तो ये करेक्ट आंसर था। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया था दोस्तों, संगमरमर का रासायनिक नाम क्या है? तो संगमरमर का रासायनिक नाम कैल्शियम कार्बोनेट होता है, तो कैल्शियम कार्बोनेट राइट आंसर होगा। इसका रासायनिक सूत्र होता है सी ए सी ओ थ्री और यह एक अकार्बनिक रासायनिक यौगिक होता है। जिप्सम का होता है कैल्शियम सल्फेट, नीला थोथा का होता है कॉपर सल्फेट, धोने का सोडा का होता है सोडियम कार्बोनेट। ठीक है, अगला क्वेश्चन आया था जोहर कप का संबंध किस खेल से है? तो इसका संबंध है फील्ड हॉकी से। Sultan of Johor cup Malaysia में आयोजित एक वार्षिक अंतर्राष्ट्रीय under 21 man field hockey tournament है। यह 2011 में शुरू हुआ और प्रतिवर्ष आयोजित होता है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन आया था स्वामी विवेकानंद का आध्यात्मिक गुरु कौन थे? तो जो स्पिरिचुअल टीचर थे स्वामी विवेकानंद जी के, वो रामकृष्ण परमहंस थे। तो रामकृष्ण परमहंस राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था कैबिनेट मिशन भारत कब आया? तो ये मार्च 1946 में आया था। मार्च 1946 आपका राइट आंसर होगा। एक क्वेश्चन पूछा था कपास थर्मल पावर स्टेशन कहाँ पर है? तो ये आपका गुजरात में स्थित है। ये वाला क्वेश्चन में डाउट है, बताना दोस्तों ये क्वेश्चन आया था क्या। नेक्स्ट क्वेश्चन, अशोक किस युद्ध के बाद धर्म नीति अपनाया था? अशोक ने बौद्ध धर्म को कलिंग युद्ध के बाद अपनाया था, तो कलिंग युद्ध आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा गया था कि संघ सूची के अंतर्गत क्या आता है। ये वाला क्वेश्चन स्पष्ट रूप से नहीं मिला है, जिनको अच्छे से पता है और अच्छे से ऑप्शन पता है वो एक बार कमेंट जरूर करेंगे। भारत के संविधान की सातवीं अनुसूची राज्यों और संघ के बीच शक्तियों कार्यों के आवंटन को परिभाषित और निर्देशित करती है। ये वाला क्वेश्चन जिनको भी अच्छे से याद है कमेंट करके बताइएगा। ये थे आज के फर्स्ट शिफ्ट के सारे रियल क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक के साथ एंड करेंगे, शेयर करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ नई शिफ्ट शिफ्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।